दोस्तों Google Pixel 7a 5G काफ़ी कमाल का फ़ोन गूगल ने लॉन्च किया है और जो फीचर्स हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा कमाल के हैं। लेकिन अगर Poco F5 5G की बात करें तो इतने कम प्राइस रेट में इसने मतलब पोको ने इतना कमाल के फीचर्स इस वाले फ़ोन में पैक किए हैं जो कि और कंपनी जो है वो पैक नहीं कर पा रही हैं।
दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए मेक श्योर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो आपको बेसिकली गूगल में 6.1 इंचेस का काफ़ी कॉम्पैक्ट सा फ़ोन ये रहने वाला है और मेरे पास आईफोन 13 प्रो भी है, उसमें भी 6.1 इंचेस का ही डिस्प्ले, तो वो फ़ोन मुझे काफ़ी ज़्यादा हैंडी लगता है। लेकिन पोको की बात करें तो यहाँ पे आपको 6.67 इंचेस का स्क्रीन साइज़ मिल जाता है, थोड़ा सा बड़ा है तो फ़ोन आपको थोड़ा सा बल्कि फील होगा, लेकिन इसके कुछ फ़ायदे भी होते हैं। आप लोग अगर गेमिंग करेंगे, कंटेंट वॉच करेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। इसके बाद आपको दोनों में फुल एच डी प्लस एक एमोलेड वाले आपको पैनल देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपको कलर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। इसके बाद जो इसका व्यूइंग एंगल एक्सपीरियंस है वो भी थोड़ा सा बेटर हो जाता है। प्रोटेक्शन पोको में थोड़ी सी बेटर मिल जाती है। बाकी स्क्रीन रिफ्रेश रेट की बात करें तो अच्छी बात यह है गूगल में कि हमको इस बार 90 हर्ट्ज़ का हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिला है, क्योंकि पिछली बार पिक्स, पिक्सल 6a में खाली 60 हर्ट्ज़ का ही था। यहाँ पे पोको में और भी ज़्यादा आपको बेटर मिल जाता है जो कि 120 हर्ट्ज़ का है, तो आपको वहाँ पे, पे जो डिस्प्ले की जो स्मूथनेस है वो और भी ज़्यादा अच्छी देखने मिल जाएगी। इसके बाद जो ब्राइटनेस है, गूगल ने कोई ऑफिशियली बात नहीं की, लेकिन फिर भी 1000 इसके आसपास आपको देखने मिल जाती है, जो कि पोको में भी है। तो आउटडोर विजिबिलिटी आपकी अच्छी खासी रहने वाली है, धूप वाला जो एक्सपीरियंस है आपका ठीक रहेगा। बाकी आपको दोनों में एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन जो डॉल्बी विजन और यहाँ पे जो 12 बिट डिस्प्ले यानी कि जो कलर्स है वो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिलेंगे पोको में, तो इसका सपोर्ट आपको गूगल में देखने को नहीं मिलता। तो देखा जाए तो एक बड़ा साइज़ है पोको में, प्लस यहाँ पे प्रोटेक्शन भी अच्छी है, स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी अच्छा है और कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले क्वालिटी के मामले में कहीं ना कहीं पोको आगे निकल जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपको एक कॉम्पैक्ट फ़ोन पसंद आते हैं तो फिर आप लोग गूगल की तरफ भी जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगर चिपसेट की बात करें तो गूगल में हमको गूगल की तरफ से आने वाली टेंसर जी टू चिप मिल जाती है, यानी कि जनरेशन 2 हमको चिप मिल जाएगी, जो कि फाइव एन एम पे है, जिसके एंटुटू स्कोर आपको 7 लाख के ऊपर देखने को मिल जाते हैं। बाकी अगर पोको की बात करें तो यहाँ पे हमको Qualcomm Snapdragon seven plus gen two देखने को मिल जाती है, जो कि फोर एन एम पे है। तो यहाँ पे नैनोमीटर जितने कम होते हैं बैटरी का बैकअप उतना ही ज़्यादा हमको देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे एंटुटू स्कोर हमको साढ़े नौ लाख के आसपास आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फिर आप लोग ये मान सकते हैं, आपने स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का नाम सुना होगा, याली चिपसेट उससे बेटर है। तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस वाइज आपको पोको वाले फ़ोन में ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, चाहे तो गेमिंग की हो गई, वीडियो एडिटिंग वाली हो गई। इसके बाद यहाँ पे अगर सॉफ्टवेयर की बात करें तो यहाँ पे गूगल को कोई भी बीट नहीं कर सकता है। आपको यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाता है जो कि एंड्रॉइड 13 पे है। पोको में भी काफ़ी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है, लेकिन मी यू आई है, इनका खुद का कस्टम यू आई है जो कि एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है। लेकिन यहाँ पे अपडेट्स पे आप लोग ध्यान दीजिए, गूगल में आपको 3 साल तक की यहाँ पे एंड्रॉइड अपडेट्स मिल जाएंगे, यानी कि एंड्रॉइड 16 तक की जाएगा। प्लस यहाँ पे 5 साल तक की आपको इसमें सिक्योरिटी अपडेट्स देखने को मिले, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पोको में आपको यहाँ पे दो ही साल के अपडेट्स मिलेंगे, तो ये एंड्रॉइड 15 तक की जाएगा और तीन साल तक की आपको इसमें सिक्योरिटी अपडेट्स मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो गूगल है इसने यहाँ पे कुछ अच्छे काम भी किए, जैसे कि आपको इसमें टाइटन एम टू सिक्योरिटी चिप मिल जाती है, जो कि आपका डेटा काफ़ी ज़्यादा सिक्योर रखेगी। प्लस यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड है तो एकदम नीट एंड क्लीन एक्सपीरियंस रहेगा, कोई ब्लोटवेयर नहीं है, यानी कि जो प्री इंस्टॉल एप्लीकेशंस होती हैं, कोई एड्स वैसे आपको इसमें देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन Xiaomi में आपको थोड़े बहुत एड्स और ब्लोटवेयर आपको देखने मिलते हैं, तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी यहाँ पे गूगल का ही अच्छा है। अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें बैटरी बैकअप और चार्जिंग की, तो गूगल में आपको लग रहा होगा यहाँ पे जो बैटरी का साइज़ है वो थोड़ा सा कम है, लेकिन यहाँ पे इसका स्क्रीन का साइज़ भी कम है, तो उस हिसाब से मैनेज हो जाएगा। तो वहाँ पे आपको बैटरी बैकअप में कोई भी इशू नहीं होगा। आपको इसमें four thousand three hundred eighty five M H की बैटरी मिल जाती है, लेकिन कोई भी चार्जर इन द बॉक्स में नहीं मिलेगा। फोन अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। बाकी अगर पोको की बात करें तो इसका बैटरी का सेटअप अच्छा है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है और सिक्सटी सेवन वाट का एक सुपर फास्ट चार्जर आपको इन द बॉक्स में देखने को मिल जाता है। लेकिन पोको में आपको कोई भी वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगी, वही चीज़ आपको गूगल में देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे बात की जाए अगर यहाँ पे कैमरास की, तो आपको गूगल में बेसिकली सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है और ये Sony I M X seven eight seven वाले सेंसर के साथ में आता है और ये ओ I S के साथ में आता है। बाकी अगर पोको की बात करें तो यहाँ पे भी सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा है, लेकिन ये ओमनी विजन वाला है, तो वो सोनी का सेंसर नहीं है। सोनी के सेंसर काफ़ी प्रीमियम माने जाते हैं और यहाँ पे आईफोन का मतलब उसके बारे में तो आप जानते होंगे, तो वो भी यहाँ पे सोनी का ही सेंसर यूज़ करते हैं। तो हाँ, आप सोच सकते हैं कि कितने बढ़िया सेंसर होते हैं। बाकी हाँ, इसमें भी आपको ओ I S का सपोर्ट मिल जाता है। अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको बेसिकली गूगल में काफ़ी बेटर मिलता है, तेरह मेगापिक्सल का मिल जाता है और पोको में आपको सिर्फ सिर्फ आठ मेगापिक्सल का मिलता है। यहाँ पे मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ क्योंकि अल्ट्रा वाइड कैमरे में मेगापिक्सल मैटर करते हैं, क्योंकि फील्ड ऑफ व्यू बढ़ जाता है। बाकी यहाँ पे वीडियो शूट आप लोग दोनों में फोर के तक ही निकाल पाएंगे। सेल्फी की बात करें तो गूगल में आपको तेरह मेगापिक्सल की मिल जाती है, पोको में आपको सोलह मेगापिक्सल की मिल जाएगी और वीडियो शूट अगेन गूगल में आप लोग फोर के तक की सेल्फी से भी निकाल सकते हैं। लेकिन पोको ने यहाँ पे एक लिमिटेशन लगा दिया, सिर्फ सिर्फ आप लोग फुल एच डी तक ही खाई ले सकते हैं। तो फाइनली बात आती है कि कैमरे के लिए कौन सा फोन लिया जाए, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि डेफिनेटली आप लोग गूगल पिक्सल की तरफ जाइए, वो तो आप लोग जानते ही होंगे। इसके जो कैमराज होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कमाल के होते हैं। हाँ, लेकिन एक चीज़ होती है, वो चीज़ आपको लोग अगर मैनेज कर सकते हैं तो हाँ, इसके कैमराज काफ़ी कमाल के हैं। वो ये है कि जैसा आप लोग रियल आंखों से देख रहे हैं वैसे ही ये कुछ आपको फोटोज़ और वीडियोज़ निकाल के देगा, ज़्यादा कलर सेचुरेशन नहीं बढ़ाता है ये, तो वहाँ पे आपको ध्यान देना है। और यहाँ पे बात की जाए इसमें सिक्योरिटी की, तो आपको दोनों में फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाता है। गूगल में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, तो यहाँ पे काम अच्छा किया गया है। पोको में आपको साइड माउंटेड ही मिलता है। इसके बाद अगर यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की बात की जाए तो पोको में आपको three point five M M audio jack का सपोर्ट मिल जाता है, तो यहाँ पे काम अच्छा किया गया है। लेकिन यहाँ पे जो सिम ट्रे है वो मतलब जो गूगल में आप लोग यहाँ पे दो सिम लगा सकते हैं, लेकिन दूसरा ई सिम वाला होगा, क्योंकि सिम ट्रे जो है वो सिंगल स्लॉट वाली है, तो वो चीज़ थोड़ी सी दिक्कत करती है। लेकिन पोको में आपको यहाँ पे डुअल स्लॉट सिम ट्रे देखने को मिल जाएगी। इसके बाद फाइव जी के बैंड्स आपको गूगल में थोड़े से बेटर मिल जाते हैं, जो कि उन्नीस फाइव जी के बैंड्स मिल जाएंगे, काफ़ी ज़्यादा होते हैं।
बाकी यहाँ पे आई पी सिक्सटी सेवन की रेटिंग मिल जाती है गूगल में, तो ये काम अच्छा किया गया है। पोको में आपको सिर्फ सिर्फ आई पी फिफ्टी थ्री की मिलती है, जो कि मतलब फ़ोन वाटरप्रूफ तो बिल्कुल भी नहीं है। बाकी यहाँ पे एन एफ सी का सपोर्ट भी आपको यहाँ पे गूगल में मिल जाता है, लेकिन जो I R blaster है वो हम लोग जानते हैं कि Xiaomi वाले फ़ोन्स में ही हमको देखने को मिलता है, तो आपको पोको में भी देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बात की जाए इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की, तो दोनों में काफ़ी बेसिस ही है, प्लास्टिक का बैक मिलता है। हाँ, लेकिन गूगल में एक काम अच्छा किया गया है कि इसके जो फ्रेम्स है वो आपको मेटेलिक के देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे अगर वेरिएंट और रेट की बात की जाए तो गूगल में आपको सिंगल वेरिएंट के साथ ही फोन मिलेगा, पोको आपको यहाँ पे दो वेरिएंट में देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे फाइनली बात की जाए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फोन बाय करना चाहिए, तो यहाँ पे देखिए जो गूगल वाला फोन है ये काफ़ी सही निकल के आता है, हालांकि थोड़ा सा महंगा जरूर है, लेकिन यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो अगर आपको थोड़े से छोटे फोन पसंद आते हैं तो फिर आप लोग इसकी तरफ जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, बैटरी बैकअप भी अच्छा है क्योंकि स्क्रीन का साइज भी कम है, लेकिन वायरलेस चार्जिंग जैसे कुछ प्रीमियम फीचर्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। कैमरास तो एकदम नेक्स्ट लेवल वाली आपको परफॉर्मेंस देंगे। बाकी कुछ अदर फीचर्स भी आपको अच्छे मिल जाते हैं, जैसे कि आई पी सिक्सटी सेवन की रेटिंग भी मिल जाएगी, जो कि अगेन एक फ्लैगशिप फीचर है। इसके बाद अगर यहाँ पे पोको की बात करें तो ये फ़ोन यहाँ पे मतलब काफ़ी कम कीमत में है, उस हिसाब से अगर यहाँ पे इसका डिस्प्ले देखा जाए तो हाँ यहाँ पे तो ये काफ़ी आगे निकल जाते हैं। और प्लस यहाँ पे जो चिपसेट है वो उसमें जो परफॉर्मेंस है वो आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा कमाल की देखने को मिल जाएगी। आपको मतलब ये मान लीजिए पोको में आपको एकदम फ्लैगशिप रेंज वाली परफॉर्मेंस मिल रही है, वहाँ पे आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। और प्लस यहाँ पे जो बैटरी बैकअप है वो तो अच्छा है, लेकिन सिक्सटी सेवन वॉट का चार्जर भी आपको इसमें इन द बॉक्स में देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे कुछ अदर फीचर्स इसमें भी अच्छे हैं, जैसे कि three point five M M audio jack का होना, I R blaster होना, कुछ कम प्राइस का होना, तो ये सब चीज़ें आपको इसमें भी अच्छी देखने को मिल जाती हैं। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टाटा बाय बाय।